नासा ने जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप से ली सुदूर ब्रह्मांड की पहली रंगीन छवि। नासा के जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप से पहली पूर्ण रंगीन छवि ब्रह्मांड के अब तक के सबसे गहरे दृश्य को प्रकट करती है। यह हमारे अदृश्य आकाश गंगा को भी दिखाती है। यह ब्रह्मांड की पहली सबसे साफ रंगीन तस्वीर है। नासा का कहना है कि यह ब्रह्मांड की अब तक की सबसे दूरस्थ, सबसे विस्तृत तस्वीर है, जिसमें ऐसी गैलेक्सी भी नज़र आ रही है जिनके प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में अरबों बरस लगते हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने इसे जारी करते हुए कहा कि वेब स्पेस टेलीस्कोप से पहली छवि विज्ञान और प्रौद्योगिकी के लिए एक ऐतिहासिक क्षण का प्रतिनिधित्व करती है। नासा ने हाल ही में जेम्स वेब के पहले पांच ब्रह्मांडीय लक्ष्यों का खुलासा किया था। इनमें शामिल कैरीना नेबुला, W A S P ninety six B, दक्षिणी रिंग नेबुला, स्टीफन की पंचक और S M A C S zero seven two three थे। लक्ष्यों का चयन। लक्ष्यों का चयन एक अंतर्राष्ट्रीय समिति द्वारा किया गया था। इसमें नासा, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी, कनाडाई अंतरिक्ष एजेंसी और बाल्टीमोर में स्पेस टेलीस्कोप साइंस इंस्टीट्यूट के सदस्य शामिल थे। 10 बिलियन डॉलर के जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप से ली गई यह पहली छवि समय एवं दूरी दोनों में अब तक की सबसे दूर की है। वेब टेलीस्कोप। जेम्स वेब को नॉर्थरोप ग्रुमैन कार्प नाम की कंपनी ने बनाया है, जो एरोस्पेस उपकरण बनाने वाली विशालतम कंपनियों में से एक है। नासा ने इस टेलीस्कोप को यूरोपीय और कनाडाई अंतरिक्ष एजेंसियों के साथ मिलकर 25 दिसंबर 2021 को दक्षिण अमेरिका के उत्तर पूर्वी तट पर स्थित फ्रेंच गुयाना से लॉन्च किया था। वेब टेलीस्कोप अंतरिक्ष में प्रक्षेपित सबसे शक्तिशाली दूरबीनों में से एक है। इस मिशन में 20 सालों तक संचालित करने हेतु पर्याप्त अतिरिक्त ईंधन क्षमता है। जेम्स स्पेस टेलीस्कोप दुनिया का सबसे शक्तिशाली टेलीस्कोप है, जिसे नासा, यूरोपियन स्पेस एजेंसी और कनाडाई स्पेस एजेंसी ने मिलकर बनाया है। इसमें एक गोल्डन मिरर लगा हुआ है, जिसकी चौड़ाई लगभग 21.32 फीट है।
यह मिरर बेरिलियम से बने 18 षटकोण टुकड़े को जोड़कर बनाया गया है।
इस वीडियो के बारे में अपने सुझाव और फीडबैक कमेंट सेक्शन में देना न भूलें। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।